फिल्म पठान क्या होगी शहरुख खान के करियर की सबसे बड़ी ब्लॉक पस्टर? किसने किया शहरुख खान की फिल्म की बंपर ओपनिंग का प्रेडिक्शन? शहरुख खान की फिल्म पठान की इंडिया से पहले ओवरसीज मार्किट में मची धूम शहरुख खान देपिका पड़कॉन स्टार और फिल्म पठान को रिलीज होने में अभी लगभग एक महीने का वक्त बचा है लेकिन अभी से इस फिल्म की ओवरसीज मार्किट में धूम मच गई है रिपोर्ट्स के मताबिक इस फिल्म की जर्मनी में एडवांस बुकिंग अभी से शुरू हो गई है और फिल्म की एडवांस बुकिंग शुरू होते ही सारी सीट्स अल्मोस्ट सोल्ड आउट हो चकी है और इस फैन्स फ्रेंजी को देखते हुए एक्सपर्ट्स को लग रहा है कि पठान एक ब्लॉक बस्टर फिल्म साबित हो सकती है वैसे रिपोर्ट्स के मताबिक इंडिया में इस फिल्म की एडवांस बुकिंग फर्स्ट वीक अव जैनियरी से शुरू होगी वही जर्मनी में इस फिल्म की हुई बंपर एडवांस बुकिंग पर एक सौर्स का कहना है The Advance Booking for Pathan commenced on December 28th in Germany. Though the release is nearly a month away, the shows have started to get sold out in no time. It has led to a wave of cheer in the industry and trade. This shows Pathan is a hot product and will have a similar response in other countries as well, including in India. Social Media पर एक यूजर ने एक थीटर के स्क्रीन शॉट को शेर करते हुए लिखा कि फिल्म पथान को लेकर फैंस का पागलपन साफ नजर आ रहा है. Advance Booking Overseas has begun in Germany for Pathan and its madness all over. Berlin, Hamburg Dametor, Hamburg Harburg and Offenbach are almost house full. 25th January 2023 The King of Overseas is coming, y'all. वहीं जर्मनी में फिल्म पथान की इस amazing booking को लेकर experts काफी होपफुल हो गए हैं कि इंडिया में भी ये फिल्म कोई बड़ा कमाल कर सकती है. वहीं sources का कहना है कि जर्मनी में इस फिल्म की advance booking के response को देखते हुए, में makers शायद बाकी countries में भी जल्दी advance booking open कर सकते हैं. Sources का कहना है, looking at the Germany response, it won't be a surprise if theatres in other countries also decide to commence ticket sales. Not just India, the whole world is now eagerly waiting for Pathan Mania. Well, Shahrukh Khan की इस comeback film को लेकर उनके लाखों फैंस बेस सबरी से इंतिजार कर रहे हैं. और इसमें कोई बड़ी surprising बात नहीं होगी के इंडिया में भी advance booking कुछ ही minutes में sold out हो जाए. वैसे फिल्म पठान के सौंग बेशरम रंग को लेकर हुई controversy के बाद इस फिल्म के makers के लिए advance booking की news किसी बड़े relief से कम नहीं है.